Find the LCM of 7 and good morning. What's the statement? 14. आपको एग्जाम में एलसीएम जो 7 और 14 है उसकी प्लेस के प्लेस पर कोई और नंबर भी आ सकते हैं, तो आपने कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। Who will tell me how to solve this sum? Who wants to tell?
Ma'am, ma'am, may I tell?
Yes. Yes.
Ma'am, मैं वो क्या स्टेटमेंट तो बता दो।
Statement is find, good morning, find LCM of 7 and 14. तो एग्जाम में ये स्टेटमेंट नहीं होगी। Yes, tell me how to solve this sum.
ma'am, पहले हमें सेवन का
Yes, multiples of, multiples of 7.
seven,
तो 7 के मल्टीपल, 7 का टेबल।
फिर बाद में fourteen,
yes,
seven one seven, seven two fourteen,
seven three are twenty one, seven four are twenty eight, seven five are thirty five.
seven
तो सबसे पहले हम 5 मल्टीपल रिटर्न करेंगे, 5 मल्टीपल लिख के चेक करेंगे।
thirty five,
Then multiples of
fourteen,
yes 14, 14 के मल्टीपल, 14 वन ज़ार 14, 14 टू ज़ार 28, 14 three ज़ार
fourteen, fourteen two twenty eight, fourteen four fourteen, fourteen four fifty six, fifty fourteen five seventy.
14 four ज़ार 14 five ज़ार 70। Yes, मैंने 7 के भी,
Ma'am, fourteen और ट्वेंटी एट।
यस बेटा, मैंने 7 के भी 5 मल्टीपल चूज किए हैं और 14 के भी मैंने 5 मल्टीपल ही नोट डाउन किए हैं। तो एलसीएम का क्या मतलब है? लीस्ट मीन सबसे छोटा, common, common जो दोनों में कॉमन हो, मल्टीपल जो ये टेबल मेंशन की है हमने, राइट।
Each common
लीस्ट कॉमन मल्टीपल, सबसे पहले हम कॉमन मल्टीपल देखेंगे कौन कौन से हैं, कौन सा नंबर कॉमन है, दोनों में है, 14 दोनों में है, 28 दोनों में है। तो आगे हमें <clears throat> yes, तो आगे जरूरत नहीं पड़ेगी हमें और सर्कल करने के लिए। तो एलसीएम इज लीस्ट कॉमन, सबसे छोटा दोनों में से कौन है?
fourteen,
14। So 14 is the LCM of, yes बेटा, लीस्ट 14 है, सबसे छोटा 14 है।
fourteen और twenty fourteen, fourteen,
So this is the LCM of 7 and 14। ऐसे ही आपको एग्जाम में 3 नंबर्स भी Given हो सकते हैं, यहाँ पे कोई और नंबर भी हो सकता है, उसका भी आपने मल्टीपल करना है।
fourteen. Three number को भी ऐसे करना है।
हाँ, 3 नंबर्स का भी ऐसे करना है, उसमें मल्टीपल ऑफ थर्ड नंबर का लिखोगे, फिर तीनों में से कॉमन देखोगे आप। जैसे अब 2 में से कॉमन देखा, उसमें तीनों में से देखना है, राइट।
Clear?
Yes, ma'am.
चलिए नेक्स्ट is HCF. तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, एलसीएम, एचसीएफ, ये आपकी नेक्स्ट क्लासेस में भी।
Highest common factor.
Very good. Highest common factor, जब बेटा आपको मीनिंग क्लियर हो गया तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो second part is HCF of, तो हमारे पास ये भी स्टेटमेंट चेंज होके आएगी 18 एंड 90। तो ये हमारा शॉर्ट सम है, तो इसको हम एक्सपैंड करके करेंगे, जो, जो मेथड नंबर सेकंड था, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। फैक्टर क्या होता है कि ये नंबर किस किस के टेबल में आते हैं, राइट। तो पहले लिखेंगे फैक्टर्स,
Ma'am हमें पहले क्या करना है टेबल में
हाँ 18 किस टेबल में आता है, पहले 1 तो लिखेंगे ही लिखेंगे, फिर 2 से देखेंगे, 2 के टेबल में ना 18 आता है, यस, 2 नाइन्स are 18, है ना।
मैम थ्री के टेबल में भी आता है।
आप यहाँ 2 नाइन्स इकट्ठा भी लिख सकते हो। फिर 3, 3 किस पे आता है, 6, 3 सिक्स आर 18। फिर 4 चेक करोगे, 4 के टेबल में नहीं आता, फिर 5 के टेबल में भी नहीं आएगा, 6 हम लिख चुके हैं, 7 के टेबल में नहीं, 8 के टेबल में नो, 9 के टेबल में 9 हम लिख चुके हैं। तो लास्ट नंबर आएगा जो ये नंबर है, राइट। तो ऐसे हमने ये 6 फैक्टर्स लिख लिए। तो in the same way we will note down factors of 90। तो 90 के भी ऐसे ही लिखेंगे, पहले तो 1 नंबर आएगा, 2 के टेबल पे डिवाइड होता है, yes, 2,
ma'am nineteen भी आ सकता है।
यस, टू फोर्टी फाइव are ninety. फिर 3 के टेबल में थ्री थर्टीज आर नाइन्टी, 4 के टेबल में आता है 90, नो, 5 के टेबल में यस, एटीन फाइव आर नाइन्टी, 6 के टेबल में हाँ, 6 के टेबल में
मैम फिफ्टीन के टेबल में भी आता है। Ma'am six.
15, फिर 7 के टेबल में नो, 8 के नो, 9 के yes, 9 ten are
Ma'am nineteen. Ma'am nine.
Yes. और कौन कौन से आएँगे हमारे, ऑलमोस्ट सभी फैक्टर्स कवर हो चुके हैं, 1 2 3 5 6 9, 90 बेटा लास्ट आएगा, 90 लास्ट आएगा।
Ma'am आपने नाइनटीन भी लिखा।
डन, क्लियर हुआ?
Ma'am nineteen.
नाइनटीन, 19 नहीं आएगा।
Yes ma'am.
Yes, अभी कॉमन फैक्टर्स निकाल लेंगे क्योंकि ये सी एफ है ना, ये कॉमन पहले सॉल्व करेंगे, कॉमन फैक्टर्स। तो कॉमन फैक्टर्स के लिए हम वही सर्कल करेंगे, 1 तो सभी में आएगा ही, 2, फिर 3, 3 है, 6 भी है, 18 भी है, यस, 9 भी है,
Ma'am nine. Nine.
9 भी है, यस। Now tell me, पहले हम ये लिख लेते हैं, 1 2 9 3 6 18, राइट।
HCF of 18.
And nine.
Yes, HCF of 18 and 19, highest common factor.
Highest
तो इन सब में से हाईएस्ट कौन सा है?
Eighteen और nine.
कौन सा हाईएस्ट है?
Ma'am eighteen.
18 is the highest.
Ma'am eighteen.
तो Yes, 18 is our answer.
Eight. Ma'am nineteen.
ठीक है बेटे, 18 आंसर होगा हमारा। फाइन।
Ma'am nineteen.
Ma'am ninety.
90 क्या
Ma'am eighteen. Ma'am ninety ninety.
Eighteen होएगा।
बेटा? 18 होएगा। ये कॉमन फैक्टर है, इनमें से हमने ग्रेटेस्ट चूज किया। सबसे ग्रेटर कौन है? ये 18 सबसे बड़ा है।
Ma'am आपने एचसीएफ में नाइनटी एटीन और नाइनटी भी तो लिखा है।
बेटा मैंने लिखा है HCF of 18 and 90 is equal to 18। Clear?
Okay ma'am.
Means 18 is the HCF of 18 and 90. Clear?
Yes ma'am.
Okay ma'am.
Okay, let's move to next sum. Next sum is of addition of fraction numbers.
Yes ma'am. Excuse me ma'am.
Yes.
Ma'am HCF का सम फैक्टर से कर फैक्टर की तरह कर सकते हैं?
Hmm. डिवीजन मेथड वो बहुत इजी हो जाएगा, उसमें मार्क्स आपको फिर 3 मार्क्स के इक्वल नहीं वो सम बनता। अगर आपको 3 नंबर्स का एचसीएफ आता है, क्या कह रहे हो, क्या कह रहे हो?
मैम फैक्टर फैक्टर मैम एचसीएफ का सम फैक्टर की तरह कर सकते हो?
हाँ, फैक्टर्स की तरह कर सकते हो। ये फैक्टर्स की तरह ही किया है हमने, डायरेक्ट फैक्टर्स निकालने हैं। आप लिख सकते हो two into nine eighteen.
ma'am Long division कर सकते हैं।
बेटा लॉन्ग डिवीजन तब प्रेफर करो जब आपके पास 3 नंबर्स हों। वैसे मैंने नोट करवाया था आपको मेथड 1 एंड 2, राइट? क्योंकि आपका बेस क्लियर होना Important है।
Okay ma'am.
जो हमने अभी मेथड किया है वो भी आपको क्लियर होना चाहिए, तो यही प्रेफर करो। अगर 3 नंबर्स का एचसीएफ आता है तब आप लॉन्ग डिवीजन से करो, क्योंकि उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, right? Done. Next add, next add का सम है, ये आप अपने मेथड से भी कर सकते हो, मैंने किसी और मेथड से करवाया था।
Okay ma'am.
सबसे पहले
Ma'am पहले एलसीएम निकालना
Ma'am पहले एलसीएम निकालेंगे।
यस, सबसे पहले हम एलसीएम निकालेंगे किसका? डिनोमिनेटर्स का। आपको अगर डिनोमिनेटर्स ही नहीं पता तो एलसीएम क्या निकालोगे आप? तो डिनोमिनेटर्स का एलसीएम सबसे पहले 2 के टेबल में, 2 के टेबल में 5, हाँ 2 के टेबल में 5 नहीं आता, as it is.
मैम पहले टू से करेंगे। Ma'am two five ten five
Yes, 2 fours are 8। फिर 2 के Table में 5 नहीं आता, as it is, 2 twos are 4, again by 2, यस।
eight. Ma'am two two ज़ा फोर फोर फिर से टू
अब 2 रिमूव हो गया, 5 से डिवाइड करेंगे, 5 वन ज़ा 5, राइट?
मैम फाइव करेंगे मैम।
तो ये जो नंबर्स हैं इनको मल्टीप्लाई कर देंगे।
Ma'am two multiply by two multiply by two multiply by five.
two to ज़ा four four to ज़ा Eight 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 five forty.
Yes good, eight five ज़ार forty. तो अब इसको हम कैसे यूज करेंगे कि हमारा सम आ जाए? तो ये तो हमने सॉल्व कर लिया।
Ma'am हमें देखना है कि नीचे सारे फोर्टी आए।
वेरी गुड अनामिका। नीचे हमने डिनोमिनेटर में चेक करना है कि क्या सभी का जो डिनोमिनेटर है वो फोर्टी है। ये ऐसे आप लिख सकते हो, ये फोर्टी आना चाहिए।
Multiply by
थ्री पॉइंट टेन को भी किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि denominator forty?
Ma'am eight five forty.
Yes. Three point eight को भी किससे करोगे कि फोर्टी आ जाए डिनोमिनेटर में? तो एट फाइव ज़ार forty, ऊपर भी एट से
Eight five
one upon five multiply by eight upon eight.
नीचे भी। eight one ज़ार Eight. Next, Next second में
Eight. Three upon ten multiply by four upon four.
Very Good, four into three, four three ज़ार ट्वेल्व, नीचे फोर टेन ज़ार फोर्टी तो आ ही गया।
Three upon eight multiply by five upon five.
Very good, five three ज़ार Fifteen.
eight upon five upon five.
Good. अब हमारे पास जो ये नंबर्स हैं, हमने इन नंबर्स को ऐड करके लिखना है।
Eight five
कैसे लिखोगे आप?
करना है।
यस, yes, कैसे करेंगे?
Okay. Add
eight point forty plus twelve point, Very good.
Eight plus forty twelve forty fifteen plus forty.
तो अब हमारे पास डिनोमिनेटर same है।
ma'am eight plus twelve plus fifteen
Yes
yes, Denominator same है।
upon forty.
Then we can add numerators directly. तो न्यूमरेटर्स को डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं।
Eight
twelve twelve
twelve
yes, twelve, yes, it's equal to thirty,
fifteen
Forty.
Thirty five
thirty five
Thirty five upon
upon
thirty five upon
forty.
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 आप ये भी आंसर नोट डाउन कर सकते हो और इसको और भी कटिंग कर सकते हो सिंपलेस्ट फॉर्म में कि ये दोनों नंबर कौन से टेबल में आते हैं। फाइव के टेबल में आते हैं, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ार Forty.
Five eight four forty.
तो सेवन अपॉन एट हमारा आंसर। ये भी आंसर करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। Thirty five point forty, both answers are correct. Clear?
Okay ma'am.
Yes ma'am.
Okay okay.
Yes ma'am.
तो सभी के रिटर्न प्लस गूगल फॉर्म वाले ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, अच्छे होने चाहिए। ऐसा ना हो कि आप गूगल फॉर्म कर रहे हो और रिटर्न फॉर्म, रिटर्न पेपर नहीं कर रहे अच्छे से, राइट? क्लियर हुआ?
Yes ma'am.
Yes.
और सभी ने जो शीट्स लेनी है ना, जो ए फोर शीट्स मेंशन की थी आपको
Yes ma'am.
Instructions में, आपने रूल्ड शीट्स लेनी है। रूल्ड शीट्स कौन सी होती है? सिंगल लाइन वाली। क्लियर? मैं आपको लिख देती हूँ।
Okay ma'am. Ma'am
Ma'am मेरे पास पड़ी है।
आप बेटा आप ऐसी शीट्स भी लिख सकते हो, ये असाइनमेंट शीट्स होती हैं वो असाइनमेंट्स।
Ma'am मेरे पास
मैम मेरे पास।
पड़ी है।
असाइनमेंट शीट बोलते हैं।
मैम मैम मेरे पास पड़ी है।
ओके।
मेरे फ्रंट में लाइन है।
और कुछ कुछ ऐसी शीट्स भी हैं मार्केट में जिनके ऊपर name, class, roll number mention किया हुआ है।
मैम मेरे पास वो वाली है सेम क्लास वाली।
हाँ, वो भी आप यूज़ कर सकते हो।
मैम बैक साइड से प्लेन है।
बैक साइड से प्लेन ना हो, दोनों साइड से लाइंस हो। क्लियर?
Yes ma'am.
और आप प्रेफर करना असाइनमेंट शीट्स ही बाय करो, वो थोड़ी सी थिक होती हैं, आपको लिखने में इजी होगा और बैक साइड भी लाइंस ही होंगी उसके।
मैम ऐसी वाली।
दिखाओ बेटा कैसी।
Biscuit भेज दे।
Just wait.
Excuse me ma'am.
Yes, ऐसी वाली। लुक एट this sheet. अरे ना, आप मेरे को इसका स्क्रीनशॉट सेंड कर देना, इसकी फोटो क्लिक करके। फाइन। और सभी स्टूडेंट्स ने अपने आप के जो भी पेपर होते जाएँगे उसको एक फोल्डर में लगाना है, स्टेपल करके। मैथ्स का अलग, इंग्लिश का अलग, हिंदी का अलग, ईवीएस का अलग, पंजाबी का अलग। फाइन, क्लियर?
Yes ma'am.
और आपने जब अपनी पेपर की पीडीएफ शेयर करनी है तो उसी टाइम करनी है जब आपको टाइम दिया जाएगा। और जो गूगल फॉर्म का टाइम है वो भी एक टाइम के बाद ऑफ हो जाएगा। ऐसा ना हो कि कोई स्टूडेंट लेट आ रहा है तो वो पेपर अटैम्प्ट नहीं कर पाएगा। क्लियर? सभी स्टूडेंट्स ने टाइम पे अवेलेबल होना जब एग्जाम स्टार्ट है। कब से एग्जाम स्टार्ट है गरिमा?
Nine
यस। कौन से सब्जेक्ट? मैथ्स का। Yes, okay, yes
Ma'am
ma'am
yes.
Ma'am ऐसे करना है, ऐसे नहीं आएगा।
क्या करना है
मैम ऐसी शीट चाहिए।
बेटा? मेरे को सेंड करना, अभी मैंने आर्यन की चेक करके आपको दिखाई है। Now next sum is subtract 15 upon 16 minus 5 upon 24. इस सम में भी क्या करेंगे हम?
LCM.
यस, आपको अगर कोई फ्रैक्शन में एडिशन या सब्ट्रैक्शन का सम आता है तो आपने सबसे पहले डिनोमिनेटर्स चेक करने हैं। If they are equal then we can solve the sum directly. अगर इक्वल है तो डायरेक्टली सॉल्व करोगे, इक्वल नहीं है then we will solve its LCM. Two eight ज़ार सिक्सटीन, तो ट्वेल्व को टू से ट्वेंटी फोर को टू से डिवाइड किया twelve, two four ज़ार एट, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू वन ज़ार टू, Three as it is, फिर थ्री वन ज़ा थ्री। तो इन सबको हमने मल्टीप्लाई करना है। Now tell me LCM of sixteen and twenty four. Two into two into two into two into three. Calculate, it's equal to forty eight.
Ma'am forty eight.
Yes, forty eight. तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन को किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि डिनोमिनेटर में फोर्टी एट आ जाए। In the same way we will multiply five point twenty four to get forty eight as a denominator. So sixteen threes are
Ma'am forty eight.
forty eight and twenty four को किससे मल्टीप्लाई करेंगे?
Two.
अगर आपको ये पॉइंट नहीं क्लियर होता कि किससे मल्टीप्लाई करते हैं तो हम आपने ये सिक्सटीन जो यहाँ लिखा है इनमें चेक करना है। Two into two four into two eight into two sixteen, तो कितना लेफ्ट हुआ? थ्री। तो इस थ्री से हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया। क्लियर? तो ऐसी ट्वेंटी फोर कैसे बनेगा? Two into two into four into two eight into three twenty four, left क्या हुआ? टू, तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया, right. Now fifteen three are forty five, five two are five two are
Ma'am ten.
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 Yes, now we will subtract these fractions 45 upon 48, 10 upon 48. Now check the denominator. Is it same?
Yes ma'am.
Yes, 48 same है तो डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं न्यूमरेटर की वैल्यूज को। तो 45 minus 10, 35 divided by
Eight.
48. Yes, this is our answer. Clear?
Yes ma'am.
Okay. Now next sum.
Yes ma'am.
Next is arrange in ascending order. आपको एग्जाम में डिसेंडिंग भी आ सकता है। जब भी आपने एक सम की प्रैक्टिस करनी है उसके साथ ही उसका दूसरा मेथड भी प्रैक्टिस में करना है। Next is ascending order. Ascending order means next 18.16, 103.23, 18.13 and last one is 105.
point one. Clear? What is the first step to check? What is the first step? Decimal fractions में Yes yes, सबसे पहले हमने चेक करना है कि लाइक डेसिमल है या अनलाइक है।
Like decimal.
मींस कि डिनोमी जो हमने ये डेसिमल यूज किया है, क्या इसके बाद सभी डिजिट्स इक्वल हैं? डेसिमल के बाद टू टू डिजिट है, टू है, टू है या वन है, तो जो वन है उसको भी टू करने के लिए जीरो अटैच कर देंगे। Now these are which fractions, which decimals? Now these are
Like decimal.
yes like decimal.
Like decimal.
अब लाइक डेसिमल बन चुके हैं ये, अब हम इनको कंपेयर करेंगे। लाइक डेसिमल हमने कंप्लीट कर दिए, तो then second step is compare whole number.
Unlike decimal.
बेटा होल नंबर कंपेयर करने हैं। Compare whole number. Whole number कौन से होते हैं? जो decimal से <clears throat> जो डेसिमल से पहले होते हैं।
18 is equal to
यस, एटीन सबसे पहले <clears throat> हमने असेंडिंग ऑर्डर चेक करना है।
18 is equal to 18.
असेंडिंग में क्या होता है? स्मॉलर टू ग्रेटर। तो स्मॉलर कौन सा है? एटीन। एटीन टू टाइम्स है, तो एटीन दोनों इक्वल हुए क्योंकि हम होल नंबर Compare कर रहे हैं।
Yes, sir.
Next
Is less than
is less than one hundred three is less than one hundred five.
Less. And
तो ये तो हमें क्लियर हो गया, ये दोनों असेंडिंग ऑर्डर में है, बट ये दोनों असेंडिंग में नहीं है।
compare 18.16 and 18.13.
तो यस, ये यस, अब हमने इनको पूरे को कंपेयर करना है। कंपेयर 18.16 एंड 18.13। तो इनका कौन सा डिजिट चेक करेंगे?
One three. One one.
वन वन, जो टेंथ डिजिट है, इनका टेंथ प्लेस डिजिट चेक करेंगे। Tenth place digit, yes, tenth place digit is one is equal to one.
Ten.
अभी ये भी हमारा सॉल्व नहीं हुआ सम, तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? किसको कंपेयर करना है हमने?
Place
Yes, compare hundred hundred place
Place. Compare hundred place digit.
digit. Yes, hundred place place digit कौन सा? Six and three.
Digit. Three.
So three is less than three.
Six is greater than
आप ये भी लिख सकते हो six is greater than three और three is less than six.
four.
अब हम दोनों में से बता सकते हैं कि कौन सा नंबर ग्रेटर है, कौन सा स्मॉलर है। जिसके पीछे थ्री है वो स्मॉलर है, ये स्मॉलर है then eighteen point one six. Clear हुआ?
अब हम इस, यस, अब हम दोबारा से स्टेप क्या लिखेंगे, नेक्स्ट स्टेप। इसके बाद हमने ये सॉल्व कर लिया, 18.13 is less than 18.16 is less than 103.23 is less than 105.10।
One hundred three point two three.
This is our answer. Clear बेटा? आपको अगर एग्जाम में ऐसा सम आ जाता है कि कुछ सम ऐसे होते हैं जिसमें डायरेक्ट होल नंबर ही कंपेयर करें तभी आंसर आ जाता है, राइट?
Yes ma'am.
इसमें मैंने सारे स्टेप कवर किए ताकि आपको एग्जाम में डिफिकल्टी ना हो, कोई भी स्टेप आ जाए तो आप इजीली सॉल्व कर सको। हो सकता है आपका सम होल नंबर तक ही कवर हो, हो सकता है टेंथ प्लेस तक ही कवर हो। फाइन, तो आपने एग्जाम में अच्छे से चेक करना है। यस,
डायरेक्टली भी कर सकते हैं।
डायरेक्ट कैसे बेटा? डायरेक्ट तब करोगे, सपोज हमारे पास यहाँ 18 था, अगर आपके पास स्टेटमेंट में 19 होगा तब हम इसको डायरेक्ट इसका सॉल्व हो जाना था, तब, तब यहीं तक सॉल्व हो जाना था, तब हम ये कुछ भी पार्ट सॉल्व नहीं करना था। क्यों, क्यों नहीं करना था? क्योंकि हमने, हमारे पास तो ये सारे डिफरेंट नंबर हैं, तो इसके साथ जो भी डेसिमल थे वो अटैच करके हमारा आंसर आ जाना था। क्लियर? क्लियर? तो आपने ऐसे और सम्स की प्रैक्टिस करनी है ताकि एग्जाम में आप अच्छे से अटेम्प्ट कर सको। नेक्स्ट सिक्स्थ, बेटा सभी स्टूडेंट्स प्रैक्टिस कर रहे हैं, टाइम वेस्ट तो नहीं कर रहे आजकल? मेरे को, मेरे को मार्क्स जब आएँगे ना तो मेरे को सब क्लियर हो जाना है कौन सा स्टूडेंट हार्डवर्क कर रहा है, कौन सा टाइम वेस्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट, तो अभी भी आपके पास 2-3 डेज बचे हैं, तो आपने फुल प्रैक्टिस करनी है जिसमें आपको लगता है कि मैं वीक हूँ। Next simplify, 338.16 plus 121.11 minus 36.16. Now who will tell me how to solve this sum? Yes, who wants to tell? Very good. Step 1, step 2. तो इसके भी टू मेथड्स हम सिंपल सा करेंगे। स्टेप वन, स्टेप वन जैसे सम स्टेटमेंट्स गिवन है वैसे ही स्टेप 1 में फर्स्ट टू नंबर्स को चूज कर लेना, जो भी हो, चाहे प्लस है चाहे सेंटर में माइनस है, बट हमारे पास यहाँ क्या है, प्लस का symbol. Yes, so we will add first two numbers. तो ऐड करना तो हमको आता ही है, यस और नो?
Six plus one, six plus one seven, one plus one two, eight plus one nine, three plus two five, three plus one four. Very good. Next second step, step number two. Yes, जो आंसर आया ये रेड वाला आंसर है, इससे हमने नेक्स्ट स्टेप सॉल्व करना है। यस, 36.16, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Seven minus six one, two minus one one, decimal nine minus six three, five minus three two four. Very good, this is our answer. Clear? Simple. Yes, yes, 483.11 is our answer. Clear? Next sum number seventh. Add and subtract two parts हैं ए और बी करके, 36.312 and 12.523. We will subtract these numbers. So 2 में से 3 तो सब्ट्रैक्ट नहीं किया जा सकता, सो 12 हम बोरो कर लेंगे और 12 में से 3 माइनस करेंगे। सॉरी सॉरी बेटा, ये प्लस प्लस का सम है ना, ये अभी फर्स्ट सम प्लस का ही है हमारा, राइट। सो ऐड करेंगे two plus three five, one plus two three, three plus five eight, six plus two eight, three plus one, yes, forty eight point eight three. Yes, next, next है सब्ट्रैक्शन का 668.41, 332.40। ये फर्स्ट वाला one minus zero one, four minus four zero, eight minus two six, six minus three three, six minus three again three, so three hundred thirty six point, yes, three hundred thirty six point zero one is our answer. Clear? ये हमारा मॉडल टेस्ट पेपर कौन सा हुआ है? Model test paper number, yes, model test paper number 1। Yes, yes. Now move to model test paper number 2, second. Yes, second में है।